विक्रम-S और्बिट में ये रॉकेट उडान भर रहा है और इस मिशन की काम्याबी का जो काम्याबी को आप देखिए काम्याबी के बाद भारत तब प्राइवेट स्पेस रॉकेट लॉंचिंग की दुनिया में अवल देश्यों की कतार में खड़ा हो जाएगा प्राइवेट रॉकेट विक्रम-S को हैदराबाद के स्काई रूट एरोस्पेस कंप्री ने बनाया है आंदर प्रदेश के शिरी हरी कोटा के सतीश धवन अंत्रिक्ष केंडर से विक्रम-S की लाँचिंग पी जाएगी है इससे पहले इस्वो की तरद से अलग लग पेलोट के हिसाब से कैई तरह के रॉकेट जो है वो हम इस्तवाल करते रहे हैं तो इस पेस की लिहाद से एक नई उपलब्धी इसको आप कह सकते हैं अंत्रिक्ष में भारत की इस नई उपलब्धी को आप देख रहे हैं यहाँ पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस जो है आज भीजा जा रहा है तीन सेटलाइट के साथ इसको यहाँ पर भीजा जा रहा है अंत्रिक्ष में भाराज की नई उड़ान आप कह सकते हैं अंत्रिक्ष शेत्र के लिहाँ से एक इस तरह की उपलवदी है कि यहाँ पर प्राइवेट रॉकेट भी अब यहाँ पर श्री हरी कोटा से पहला प्राइवेट रॉकेट यहाँ पर लाउंच होगा है विक्रामेस जो रॉकेट है इसका निर्वान हैदराबाद स्थित स्काइरूट एरोस्पेस कंपनी ने किया है और यह काफी महतुपूर है आप कह सकते हैं इस लिहाँ से क्योंकि अब प्राइवेट स्थित के रॉकेट का भी इस्तिमाल यहाँ पर अंत्रिक्ष के लिए वो पाएगा इस रॉकेट के अगर खासियतों की बात करें तो विक्रम एस एक सब और्विट ओडान भरेगा और यह सिंगल स्थित का सब और्विट लॉंच वेकल है जो अपने साथ तीन कमर्शल पेलोड जो है वो लेकर जा रहा है यह तस्वीर हम आपको सीधी यहां पर दिखा रहे हैं शिरी हरी कोटा से अंधर प्रदेश के जहां पर लॉंच के बाद की तस्वीर हैं किस तरह से यह रॉकेट जह है अंत्रिक्ष के तरफ यहां पर पढ़ रहा है इससे पहले कई तरह के रॉकेट आपने देखे हैं इस रो इस तुमाल करता रहा है प्यसल वी जो की अलग अलग वजन के पेलोड जो है वो लेकर जाने में सक्षम है अंत्रिक्ष में और अब यहां पर यह पहला प्राइवेट रॉकेट है जो की प्राइवेट स्पेस कंप इस रो के लॉंच पैट से इसको लॉंच किया जा रहा है यह तस्वीर हम आपको यहां पर दिखा रहे हैं और यह स्काइरूट एरोस्पेस ने इस रॉकेट को विक्रमेश को दो सालों में विक्सित किया है और यह लॉंच काफी महतुपूर है इसलिए क्योंकि आप देखि तो यह आप सीधी तस्वीरे देख रहे हैं जहां पर बताया जा रहा है कि 80 किलोमेटर के जो डायरा होता है जिसको स्पेस कहा जाता है और पिर्थूपूर के बाहर की उसमें यह रॉकेट अब दाखिल हो गया है और इसके बाद यह देखा जा रहा है कि तमाम चीज़े जो कर यह रॉकेट अंतरिक्ष में यहां पर जा रहा है और यहां पर विक्रम वन कक्षिय वाहन में जो है इसको आप कह सकते हैं इसका किया जा रहा है और यह एक प्राइवेट कंपनी की तरफ से यहां पर बनाया गया है विक्रम एस रॉकेट को इसको आज यहां पर जो है यहाँ पर बनादेना चाहेंगे इन पैस को जिन्होंने इस पूरे mission को regulate किया, guide किया, हम बढाइंदाना चाहेंगे Shatishthaavan Space Center Shihari Koota को जिन्होंने यह हमें फेसिलिटेट किया, ISRO को, ISRO Chairman को we thank all these people we are humbled by the support which we got happy views from the mission control and yeah and now we take a leave from you goodbye from our side handing over to Shri Pawan Goenka chairman in space for his speech thank you weas thank you viewers for joining us we sign off safety officer confirm clear launch please stand by we are going for inspection we'll ask us and clear otherwise normal good morning I'm happy to announce the successful completion of mission program the beginning of a sky route aerospace the rocket VKS took off at LEA of 80 degrees and azimuth of 100 degrees achieved an altitude of 89.5 kilometers and a range of 121.2 kilometers exactly what was planned by sky route aerospace all systems as I can make out worked as planned and sky route aerospace has demonstrated capability of various subsystems that will go into the orbital launch vehicle I congratulate sky route aerospace their team members and thank various centers of ISRO specifically SDSC STRAC and VSSC team members of in space led by director PMA Dr. Jain and director technical Mr. Rajiv Jyoti and many thanks to multiple reviews conducted by experts from ISRO in space and from outside for the mission readiness and launch clearance led by Dr. B. Sures this is a new beginning for Indian private sector entry into space and it's a historic moment for all of us we have the pleasure of having Honorable Minister of State Dr. Jitandar Singh here with us to give us encouragement and I request him to give his thoughts on what this today's mission means for our country Dr. Singh Congratulations India It is indeed a new beginning a new dawn and shall I say very appropriately as our team members have put it a new prarambh in the journey of India's space program and very many thanks to Honorable Prime Minister Modi Ji who has made this effort possible by opening up the space sector to public private participation It's also a major step forward to India developing its own space ecosystem and emerging as a frontline nation in the community of world nations and of course a turning point in India's startup movement well done team Skyroot the co-founders can join me here Pawan IIT Kharagpur Illuminae Bharat IIT Madras Illuminae your work day and night to make this possible and of course kudos isro you have this day on the 18th of November 2022 added yet one more feather into your much decorated hat and thanks thanks isro for putting India as a frontline nation in the years to come and a nation to which others would look forward to vital cues in the journey of space sector thanks once again congratulations congratulations everybody well done and I request Pawan Chandana mission director for Pradamba mission and also co-founder of SkyRoot to talk about what it took to reach up to this point and Bharat is the co-founder of SkyRoot is also here honourable union minister of state dr. jitendra singh jih secretary department of space dr. somnath jih chairman in space dr. pawan goenka jih director shahr director vssc respected guests our colleagues and everyone watching this online jih shri haricotta and the pradish jih jih vikramis joh joh antriks jih jih antriks jih bharat kia jih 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 झाल झाल